हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? टीडब्ल्यूएस और नेक बैंड के ज़माने में भी आज भी बहुत सारे ऐसे यूज़र हैं जो कि एक Wired Earphone परचेस करना चाहते हैं या फिर यूज़ करते हैं। जैसे कि अगर आप मेरा एग्जाम्पल ले लेंगे तो हर दिन मैं Wired Earphone को यूज़ करता हूँ because मुझे एडिटिंग करना पड़ता है और लैपटॉप में मैं Wired Earphone को कनेक्ट करके एडिटिंग करता हूँ। कान में भाई भारी सा वो ओवर द ईयर हेडफोन मुझे लंबे समय तक यूज़ करना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। एंड अगर मैं टीडब्ल्यूएस वगैरह यूज़ करूँ तो लैटेंसी मिलेगा, तो इसलिए मैं Wired Earphone को यूज़ करता हूँ। बहुत सारे यूज़र गेमिंग के लिए यूज़ करते हैं, बहुत से यूजर जो है वो कॉलिंग पर्पस में यूज करना प्रीफर करता है। तो रीजन जो भी, अगर आप एक Wired Earphone परचेस करने के बारे में सोच रहे हो तो आज के वीडियो में आपको पांच ऐसा Wired Earphone सजेस्ट करने जा रहा हूँ जिसका प्राइस टू ट्रिपल नाइन रुपये से स्टार्ट होके आठ सौ रुपये तक जाता है। तो अगर आप बहुत बजट में ढूंढ रहे हैं या फिर चार पाँच सौ रुपये में ढूंढ रहे हैं या फिर आठ सौ रुपये में ढूंढ रहे हैं तो आपके हिसाब से सबसे बेस्ट Wired Earphone कौन सा होगा, चलिए आज के वीडियो में बात करते हैं। तो चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है विधान, आप देख रहे हैं B Inside, let's start. तो चलिए शुरू से शुरू करते हैं। अगर आपका बजट बहुत टाइट है, आप तीन सौ रुपये ज़्यादा खर्च नहीं करना चाहते एक Wired Earphone के ऊपर, जो भी रीजन से आपको जरूरत हो, तो यहाँ पर मैं दो ईयरफोन आपको सजेस्ट करना चाहूंगा। बोट कंपनी की तरफ से आता है boAt Bassheads 103 and boAt Bassheads 100। 100 मेरे पास अभी अवेलेबल नहीं है, बट 100 का जो साउंड क्वालिटी है वो आपको बहुत कमाल का मिल जाता है। जो साउंड क्वालिटी है ना उसमें एक स्वीटनेस लगता है, मतलब जो बेस है वो बहुत हेवी नहीं है, जो ट्रबल एंड जो वोकल्स है उसके ऊपर ज्यादा ध्यान दिया गया है। तो अगर आप मेलोडियस टाइप का, रोमांटिक टाइप का सॉन्ग सुनना पसंद करते हैं तो आपको बहुत कमाल का लगने वाला है। साथ ही जो ईयरबड्स का डिजाइन है वो आपको बहुत ज्यादा कंफर्टेबल मिल जाता है अगर आप लॉन्ग आवर्स तक यूज करना चाहते हैं। एंड ईयरबड्स का डिजाइन भी आपको बहुत अच्छा मिल जाता है। वहीं पे अगर आप 103 को देखेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो ईयरबड्स है ना इसमें आपको मैग्नेट का सपोर्ट मिल जाता है। दोनों ईयरबड्स मैग्नेट के साथ यहाँ पर इस तरह से चिपक के रहता है। तो जब भी आप ईयरफोन को यूज करते हैं तो ज्यादा टेंगल वगैरह नहीं होता है एंड आप आराम से इस तरह से मतलब मोड़ के कहीं पर कैरी वगैरह कर सकते हैं। एंड इसके अंदर इस तरह के केबल ऑर्गेनाइजर जैसा मिल जाता है जिसको आप यूज कर सकते हैं। बट 100 में आपको एक्स्ट्रा एक कैरी पाउच मिल जाता है। एंड इस 103 में आपको जो 3.5 का जैक है वो आपको एल शेप के साथ मिलता है, जबकि 100 में आपको सीधा शेप के साथ मिलता है। बाकी जो वायर का बिल्ड क्वालिटी है वो दोनों में ही काफी अच्छा मिल जाता है, काफी लंबे समय तक आप आराम से यूज कर सकते हैं। ये भी काफी कंफर्टेबल है। एंड यहाँ पर जो माइक का प्लेसमेंट है वो दोनों में आपको सिमिलर जगह पे मिल जाता है, बट डिजाइन जो है आपको हल्का सा डिफरेंट आपको दोनों में देखने को मिल जाएगा। एंड दोनों में आपको सिंगल बटन मिल जाता है जिसके थ्रू आप कॉल को रिसीव या फिर एंड कर सकते हैं। एंड जो माइक का क्वालिटी है वो आपको दोनों में ही काफी अच्छा मिल जाता है, तो कॉलिंग के लिए आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो अभी ये दोनों ही जो ईयरफोन है ना वो आपको टू डबल नाइन प्राइस के अंदर देखने को मिल रहा है। एंड इसको मैं पर्सनली काफी ज्यादा यूज करता हूँ, ऑफिस में मुझे कभी कभी जरूरत पड़ता है तो वहां पर मैं मोस्टली इसी को यूज करता हूँ, बैग में हमेशा मेरा रखा हुआ रहता है। मैंने इसको सिर्फ दो सौ रुपये में परचेस किया था, कभी कभी इस तरह का डिस्काउंट मिल जाता है। एंड दोनों ही जो ईयरफोन है उसमें आपको काफी सारा अलग अलग कलर ऑप्शन भी देखने को मिलता है। कुछ कुछ ईयरफोन मैंने देखा कि Flipkart में अवेलेबल नहीं है, कुछ Amazon पे अवेलेबल नहीं है, तो आपको ढूंढने का जरूरत नहीं है, आप डायरेक्टली डिस्क्रिप्शन में जाके चेक कर सकते हैं किस प्राइस में अभी अवेलेबल है।
एंड परचेज भी कर सकते हैं। एंड नंबर फोर के बारे में बात करूं तो अगर आपका बजट पाँच सौ रुपए के अंदर है तो इस प्राइस में आपको काफी सारा अलग अलग ईयरफोन मिल जाता है। जैसे कि पॉपुलर में देखेंगे तो रियलमी की तरफ से Realme buds 2 नियो करके एक आता है, एमआई की तरफ से एमआई बेसिक आपको मिल जाता है, रेडमी का भी एक ईयरफोन आता है, जेबीएल का एक सी फिफ्टी एच I करके मिल जाता है। बट यहाँ पर मैं आपको सजेस्ट करूंगा बोट की तरफ से आने वाला Boat Bassheads 242, जो कि मुझे पर्सनली भाई काफी कमाल का लगता है। इसमें आपको I P x four का रेटिंग भी मिल जाता है, तो अगर आप वर्कआउट के टाइम पे यूज करते हैं, हल्का फुल्का स्वेट वगैरह लगता है तो आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगा। एंड इसका सबसे बेस्ट पार्ट है साउंड क्वालिटी, भाई कमाल का साउंड क्वालिटी मिल जाता है, स्पेशली अगर आप बेस लवर है। भाई बहुत पंची बेस आपको इस ईयरफोन में देखने को मिलता है। इस ईयरफोन को मैंने खुद बहुत लंबे समय तक यूज किया, मुझे बहुत कमाल का लगता था। इसका जो फिटिंग है वो भी आपको बहुत अच्छा मिल जाता है। एयर हुक्स डिजाइन के साथ ही आता है, अगर आप एयर हुक्स को निकाल के भी यूज करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। एंड इसका जो माइक का प्लेसमेंट है ना वो आपको मुंह के पास मिल जाता है, तो बात करने में काफी आसानी सा होता है। साथ ही आपको थ्री बटन डिजाइन भी आपको मिलता है, यानी कि वॉल्यूम प्लस माइनस का बटन भी आपको इसमें अलग से मिल जाता है, तो उस पर्पस में भी आप इसको यूज कर सकते हैं। एंड गेमिंग के लिए भी अगर आप यूज करना चाहते हैं तो आप बिल्कुल यूज कर सकते हैं। गेमिंग एक्सपीरियंस भी आपको बहुत अच्छा इस ईयरफोन में देखने को मिल जाएगा। ईयरफोन का जो बिल्ड क्वालिटी है वो भी आपको काफी कमाल का मिल जाता है। काफी अलग अलग कलर में ये ईयरफोन आपको देखने को मिलता है, तो जो भी कलर आपको पसंद है उसके हिसाब से परचेस कर सकते हैं। रेगुलर प्राइस करीब छह सौ रुपए के आसपास रहता है, बट करंटली इस सेल के टाइम पे ये आपको सिर्फ फोर फोर नाइन नाइन रुपीज में देखने को मिल रहा है। तो बिल्कुल एक सजेस्टेड Wired Earphone है मेरी तरफ से, जिसको आप बिल्कुल परचेस कर सकते हैं। एंड जितना भी Wired Earphone के बारे में हम इस वीडियो में बात करें सबका डिटेल वीडियो चैनल पर अवेलेबल है। कॉल क्वालिटी, गेमिंग सब कुछ आप उस वीडियो में जाके और भी अच्छे से समझ सकते हैं। तो उन सभी वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो जाके चेकआउट जरूर कर लीजिएगा जो भी ईयरफोन आप परचेस करने के बारे में सोच रहे हैं। चलिए दोस्तों बात करते हैं नंबर तीन पे आने वाले Wired Earphone के बारे में। तो यहाँ पर मैं आपको सजेस्ट करना चाहूंगा वन प्लस कंपनी की तरफ से आने वाला Oneplus Nord wired earphone के बारे में। इसका जो रेगुलर प्राइस है वो करीब सेवन नाइनटी नाइन रुपीज रहता है, बट करंट सेल के टाइम पे ये आपको सिर्फ फाइव नाइनटी नाइन रुपीज के अंदर देखने को मिल रहा है। एंड इसीलिए मैं इसको नंबर तीन पे रख रहा हूं, because जिसको हमने नंबर वन स्पॉट पे रखा है वो हमेशा ही फाइव नाइनटी नाइन रुपीज के अंदर मिलता है। बट जो वो फाइव नाइनटी नाइन रुपीज के हिसाब से बहुत ही कमाल का Wired Earphone है। एंड इसी ईयरफोन को मैं अभी पर्सनली यूज करता हूं एडिटिंग के टाइम पे। बहुत कमाल का है, बहुत ज्यादा कंफर्टेबल है अगर आप लंबे समय तक यूज करना चाहते हैं, because इसका जो ईयर प्लग का डिजाइन है ना वो आपको वन प्लस बुलेट जी टू जो नेक बैंड आता है उसी के जैसा मिल जाता है। एंड मैं हर वीडियो में कहता हूं कि वन प्लस बुलेट जी टू का जो नेक बैंड है वो बहुत ज्यादा कंफर्टेबल है एंड वही सेम फीलिंग मुझे इसमें भी मिल जाता है, तो इसलिए मैं इसको आराम से बहुत लंबे समय तक यूज कर पाता हूं। आप विश्वास नहीं करेंगे, एडिटिंग करते करते कभी कभी कंटिन्यूअसली मैं सात आठ घंटा भी इसको यूज कर लेता हूं एंड मेरे कान में बिल्कुल भी पेन नहीं होता है। इसका जो ईयर टिप्स वगैरह है वो भी आपको काफी सॉफ्ट मिल जाता है। साथ ही अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर भी ईयर प्लग में आपको मैग्नेटिक का सपोर्ट मिल जाता है। एंड अगर आप इसके वायर को देखेंगे तो वो आपको बहुत अच्छा मिल जाता है। नीचे के साइड का जो वायर है वो आपको ब्रेडेड टाइप का मिल जाता है, तो आप बहुत लंबे समय तक रफली इसको यूज कर सकते हैं, कोई भी टैंगल वगैरह भी नहीं होता है। साथ ही इसका जो माइक का प्लेसमेंट है ना वो भी आपको मुंह के सामने यहाँ पर मिल जाता है, तो आप लंबे समय तक आराम से बात कर सकते हैं। एंड इसमें भी तीन बटन का यूज किया गया तो वॉल्यूम को भी आप इंक्रीज कर सकते हैं। एंड साथ ही नेक्स्ट सॉन्ग प्रीवियस सॉन्ग करना चाहते हैं तो इन बटन के माध्यम से आप वो भी कर पाएंगे। एंड साउंड क्वालिटी की अगर बात करूँ तो इसमें 9.2 mm के डायनामिक ड्राइवर का यूज किया गया, जो साउंड है वो आपको काफी बैलेंस मिल जाता है। वोकल्स के साथ साथ ट्रेबल का पार्ट आपको बहुत अच्छा मिलेगा, साथ ही जो बेस है वो भी आपको काफी अच्छा सुनने को मिल जाता है। मेरे हिसाब से one of the best sound करने वाला ईयरफोन है जो कि आपको छह सौ रुपए के नीचे देखने को मिल रहा है। तो डेफिनेटली जो प्राइस में अभी अवेलेबल है उसके हिसाब से बहुत कमाल का ईयरफोन है जो कि आपको वन प्लस ब्रांड की तरफ से मिल जाता है। एंड लंबे समय तक अगर आप यूज करना चाहते हैं तो बिल्कुल आप इसको यूज कर सकते हैं। एंड माइक का जो क्वालिटी है ना वो भी आपको काफी कमाल का मिल जाता है, तो कॉलिंग के लिए भी आपको बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं होगा। साथ ही गेमिंग के टाइम पे भी अगर आप यूज करते हैं तो फुटस्टेप्स वगैरह आपको काफी क्लियरली पता चल जाता है, तो उस पर्पस में भी आप इसको बिल्कुल यूज कर सकते हैं। तो डेफिनेटली बहुत कमाल का ईयरफोन है एंड इसीलिए मैं इसको खुद भी यूज करता हूँ। एंड ये सिर्फ आपको ब्लैक कलर वेरिएंट में मिल जाता है, तो अगर आप इसको परचेस करना चाहते हैं तो बेस्ट बाइंग लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके चेकआउट जरूर कर सकते हैं। चलिए दोस्तों बात करते हैं नंबर टू पे आने वाले Wired Earphone के बारे में। तो यहाँ पर मैं आपको सजेस्ट करना चाहूंगा JBL कंपनी की तरफ से आने वाला Jbl C200SI। Recently ही मैंने इसको परचेस किया था, कुछ तीन चार वीडियो पहले ही मैंने इसका रिव्यू पोस्ट किया था, तो आप उस वीडियो को जाके देख सकते हैं। इसका जो रेगुलर प्राइस है वो है seven ninety nine rupees, but currently अगर आप देखेंगे तो ये सिर्फ सेवन फोर्टी नाइन रुपीज में अवेलेबल है। इसी सीरीज में JBL का और भी दो ईयरफोन आता है, Jbl C100SI करके एंड Jbl C150SI करके। उन दोनों ईयरफोन को ही मैंने यूज किया जो कि आपको इससे कम प्राइस में मिल जाता है, लेकिन इसका जो साउंड क्वालिटी है वो मुझे हल्का सा बेटर लगा है। उन दोनों को ही मैंने यूज किया, चैनल पर वीडियो है, आप चाहे तो जाके देख सकते हैं। स्पेशली JBL का ईयरफोन है तो भाई ट्रेबल का जो पार्ट है वो आपको बहुत कमाल का मिल जाता है एंड बेस आपको काफी डीप तरह का मिल जाता है। जो साउंड क्वालिटी है ना, स्पेशली अगर आप उसके लिए एक ईयरफोन परचेस करना चाह रहे हैं तो डेफिनेटली अंडर 800 रुपीज में ये सबसे बेस्ट Wired Earphone है। बट हाँ, अगर आप बिल्ड क्वालिटी में देखेंगे तो जो वायर है वो आपको उतना अच्छा नहीं मिलता है, स्पेशली ऊपर के साइड में जो वायर है वो आपको हल्का सा पतला मिल जाता है। बाकी जो ईयरफोन का फिटिंग है वो आपको बहुत कंफर्टेबल मिल जाता है, लेंथ वगैरह में भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। गेमिंग के लिए यूज करना चाहते हैं तो बिल्कुल आप यूज कर सकते हैं एंड कंफर्टेबल होने की वजह से आप लॉन्ग आवर्स तक इसको भी यूज कर पाएंगे। एंड इसमें भी जो माइक का प्लेसमेंट है वो आपको मुंह के सामने मिल जाता है एंड सिंगल बटन डिजाइन इसमें यूज किया गया है। तो डेफिनेटली आप इसको परचेस कर सकते हैं अगर आप स्पेशली एक म्यूजिक लवर है एंड अंडर 800 रुपीज में बेस्ट Wired Earphone परचेस करना चाहते हैं फॉर साउंड क्वालिटी, तो इसका भी बेस्ट बाइंग लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जाके चेकआउट जरूर कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों ये बात करते हैं नंबर वन के बारे में। एंड मैं हमेशा कहता हूँ कि मुझे लगता है नंबर वन वही होता है जो ऑलराउंडर परफॉर्म करता है, कि भाई उसका बिल्ड क्वालिटी भी अच्छा हो, साउंड क्वालिटी भी अच्छा हो, कॉल क्वालिटी भी अच्छा हो, सब कुछ आपको अच्छा मिले, वो मेरे हिसाब से नंबर वन होता है। तो इसीलिए मैं नंबर वन पे रखूंगा रियलमी की तरफ से आने वाला Realme buds 2।
बहुत कमाल का Wired Earphone है एंड मैंने आज तक जितना भी Wired Earphone यूज किया है इससे ज़्यादा मैंने किसी को भी यूज नहीं किया है। करंटली इसका एक साइड वर्क करना बंद कर दिया, बट मैंने करीब तीन साल तक मैंने इसको कंटिन्यूअसली हर दिन यूज किया है, उसके बाद जाके ये खराब हुआ। तो आप बिल्कुल मत सोचिएगा कि ये जल्दी खराब हो जाएगा। एंड इसका सबसे बेस्ट पार्ट मुझे लगता है कि इस तरह का आपको एक केबल ऑर्गेनाइजर मिल जाता है। अगर आप ईयरफोन को पॉकेट में या फिर बैग के डाल के कैरी करते हैं तो उस टाइम पे भाई बड़ा यूजफुल होता है। एंड साथ ही अगर बात करूँ साउंड क्वालिटी के बारे में तो इलेवन पॉइंट टू एमएम के बेस बूस्टेड ड्राइवर के साथ आता है। एंड जो साउंड क्वालिटी है वो भाई बहुत कमाल का आपको मिल जाता है। जो बेस है वो आपको पंची साइड का मिलता है, साथ ही साथ जो वोकल्स है, जो ट्रबल है वो आपको बहुत ही ज्यादा क्रिस्प एंड क्लियर मिलता है। एंड जो सुनने का एक्सपीरियंस है ना, साउंड चाहे आप किसी भी जेनर का सॉन्ग सुनना पसंद करते हैं, आपको बहुत कमाल का लगने वाला है। एंड साथ ही साथ इसका जो ईयर प्लग का डिजाइन है वो भी बहुत ज्यादा कंफर्टेबल है अगर आप लॉन्ग आवर्स तक यूज करना चाहते हैं। जो ईयर टिप्स यहाँ पर यूज किए गए वो भी बहुत सॉफ्ट है। साथ ही इसके ईयर प्लग में भी आपको मैग्नेटिक का सपोर्ट मिल जाता है। एंड इसमें ईयर प्लग और केबल ऑर्गेनाइजर को छोड़ के बाकी सारा चीजें आपको इस नॉर्ड ईयरफोन के जैसा ही मिल जाता है। Same wire, same mic, same braided cable, same three point five mm का जैक, सब कुछ आपको सिमिलर देखने को मिल जाता है। लास्ट दो तीन महीना पहले तक ये आउट ऑफ स्टॉक चल रहा था करीब छह महीना से, बट करंटली ये अवेलेबल हो चुका है। एंड साथ ही इसमें एक नया कलर वेरिएंट भी आया है ब्लू कलर के साथ, उससे पहले ऑरेंज एंड ग्रीन कलर के साथ ही अवेलेबल था एंड ये ब्लैक कलर तो था ही। तो जो भी कलर आपको पसंद है उसके हिसाब से भी आप चूज कर सकते हैं। मेरे हिसाब से छह सौ रुपए में आपको जो मिल रहा है, आपको ज़्यादा पैसा खर्च करके दूसरा ईयरफोन लेने का ज़रूरत नहीं है। बट हाँ, स्पेशली अगर आप सिर्फ साउंड क्वालिटी के लिए देखेंगे तो इस Jbl C200SI को मैं हल्का सा आगे रखूंगा अगर आप एक म्यूजिक लवर है। बट हाँ, बिल्ड क्वालिटी वाइज आपको डेफिनेटली कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा। हो सकता है कि आप बहुत लंबे समय तक उसको यूज नहीं कर पाओ अगर आप एक रफली यूजर हो, लेकिन इसमें आपको वो प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा। तो जो भी आपका प्रेफरेंस है उसके हिसाब से आप चूज कर सकते हैं। इन सभी Wired Earphone का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, साथ ही डिटेल वीडियो का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जाके चेकआउट जरूर कर लीजिएगा जो भी ईयरफोन आप परचेस करने के बारे में सोच रहे हैं।
ज़रूर कर लीजिएगा।
तो गाइस आज का वीडियो तो यहीं पे खत्म हो जाता है। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अगर आप लोग सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो भाई हम आगे कैसे जा पाएंगे, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ अगर आपके मन में अभी भी कोई सवाल है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई जरूर करूंगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, thank you so much video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।